दोस्तों ये सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और घंटी का बटन दबा के आपको हमारे मेडिकल ज्ञान संबंधित जो वीडियो हैं वो कंटिन्यूस मिलते रहेंगे, उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। इसलिए सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन को जरूर दबाइए। Thank you.
नमस्कार दोस्तों, मैं Sachin Tyagi और मेरे YouTube channel में एक बार फिर आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज C17 जो Electro homeopathy remedy है उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। C15 last lecture में हम लोगों ने किया था, तो इस इसके प्लांटेशन और इसका जो मेन इफेक्ट है वो कहाँ कहाँ पे, ये हम देखेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और वीडियो कंप्लीट होने के बाद आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करके जाना वीडियो को, और वीडियो को कम्प्लीटली लास्ट तक देखें, तभी जाके कोई रेमेडी जो है वो एक्चुअली क्लियर होती है उसकी सारी प्रॉपर्टीज़। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। C17 C17 बहुत इम्पोर्टेंट रेमेडी है Electro homeopathy की। और इसके जो प्लांट की बात करें, जो मेन, मेन जो, जो प्लांटेशन इसमें है कंप्लीट, उसमें conium maculatum, pimpinella, populus, rhus aromatica, rhus tox, vincetoxicum officinalis. तो रस एरोमेटिका को छोड़ के बाकी सारे plants हमने सी ग्रुप के अलग अलग जो Remedies हैं वो सब देख लिए हैं। रस एरोमेटा, एरोमेटिका के बारे में एक्चुअली हमें पहले देखना है आज, फिर पूरी जो रेमेडी है C17 वो कैसे काम करती है, उसके एक्शन कहाँ कहाँ पे है, वो सब हम देखेंगे। तो रस एरोमेटिका से हम ये स्टार्ट करते हैं। प्लांट है ये, और होम्योपैथी में भी इसके मदर टिंचर का काफ़ी जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। कुछ डाइल्यूशन में भी करते हैं और कुछ कंपनीज अपने पेटेंट में भी इसका जो है वो उपयोग आजकल करते हैं। और होम्योपैथी के भी जो पे, जो पेटेंट Remedies हैं, अगर वो देखा जाए तो कॉम्प्लेक्स रेमेडी के तरीके से काम कर रहे हैं, मतलब इलेक्ट्रो होम्योपैथ का ही प्रोसीजर है वो, क्योंकि होम्योपैथी का जो सिद्धांत है वो आ, सारे सिम्टम की टोटलिटी जो है वो कलेक्ट करके फिर एक जो रेमेडी सेलेक्ट करना होता है सिम्टम्स पे। कॉम्प्लेक्स पे वो जो है वो यकीन नहीं करते हैं। और जो बड़े विद्वान पुराने और अभी आज के टाइम पे भी हैं, वो जितने भी पेटेंट हैं उनको सबको होम्योपैथी प्रिंसिपल मानते नहीं हैं। लेकिन हमारा जो Electro homeopathy में का जो प्रिंसिपल है वो प्रिंसिपल ही कॉम्प्लेक्स का है। तो जितने भी पेटेंट होम्योपैथी में बन रहे हैं, इवन सबसे बड़ी जो कंपनी है रेकवेग, वो कम्प्लीटली जो है वो Electro homeopathy प्रिंसिपल पे ही काम कर रही है। तो यहाँ <clears throat> हम रस एरोमेटिका की बात कर रहे थे। रेनल और यूरिनरी सिस्टम को कम्प्लीटली ये उस पर जो है वर्क करती है। बहुत अच्छा सभी जगह पूरे यूरिनरी सिस्टम पे इसका वर्क है। लेकिन फिर भी ये जो इसकी मेन प्रॉपर्टी है वो डायबिटीज़ को ये कंट्रोल करता है ये प्लांट। और एन्यूरेसिस में जो है बेड वेटिंग में जो इसका बहुत अच्छा इफेक्ट है C17 का। इसके अलावा इनकंटिनेंस मतलब अनजान में जो पेशाब निकल जाता है खासकर लेडीज में उसको कंट्रोल करने में ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और रस एरोमेटिका, रस स्टोक्स का भी काम है, लेकिन रस एरोमेटिका जो है वहाँ पे बहुत है। हेमेचूरिया में, सिस्टाइटिस में और यूरिन में पस सेल आना, वहाँ उसको मैनेज करता है C17। ये एक कंप्लीट रेंज हो गई इस रेमेडी की। पेल यूरिन आना, यूरिन में जो पीलापन, इनकंटिनेंस, बिगनिंग और बिफोर यूरिने, यूरिनेशन जो है वो पेन होना वहाँ पे, ये सब जितने भी कोज हैं खासकर बच्चों में ये बहुत देखने को मिलते हैं। यूटीआई वाली जो प्रॉब्लम है वहाँ पे भी, तो कई बार पथरी में भी हो जाता है। कांस्टेंट ड्रिबलिंग में भी जो यूरिन की ड्रिबलिंग होती है वहाँ पे भी ये रेमेडी बहुत अच्छा काम करती है और डायबिटीज़ को मैनेज करती है, मेंटेन करती है। ये इसकी जो है एक ख्याति जो है वो बन गई है इस इस रेमेडी की, मतलब रस एरोमेटिका की। तो ये मेन मेन प्लांट भी यही है इसका, मतलब प्रतिरूप पौधा है, स्पेसिमेन प्लांट है ये C17 का। बाकी सारे जितने भी प्लांट हैं वो सब इसके पीछे लग के C17 के काम को कंप्लीट करते हैं। तो ये रस एरोमेटिका था। अब हम C17 की जो जो कंप्लीट प्रॉपर्टी है उसके बारे में देखते हैं। तो Pituitary gland, adrenal gland, pancreas, इन जो ऑर्गन है इस पे इसका विशेष जो इफेक्ट है। तो इन सब में प्रॉब्लम होने की वजह से या इन सबसे संबंधित जितनी भी बीमारियां हैं उन सब पे इसका विशेष इफेक्ट है और उन सबको ये लगभग जड़ से ठीक करने की क्षमता जो है वो रखती है। अब जैसे जो एनर्जी हमारी बॉडी को मिलती है वो कार्बोहाइड्रेट से मिलती है। कार्बोहाइड्रेट वाले जो भोजन, कार्बोहाइड्रेट के डाइजेशन से लेके और उसके एक्सक्रेशन तक की जितनी भी सारी जो प्रॉब्लम है उन सब पे ये वर्क करती है। इसलिए जो है वो डायबिटीज़ को भी ये मैनेज करती है, क्योंकि कहीं ना कहीं कार्बोहाइड्रेट्स के मेटाबॉलिज्म से ही ये जो बीमारी है वो जुड़ी हुई है। और <clears throat> इसका जो एक एक तरीके से पार्सल जो इफेक्ट है वो पैराथायराइड जो ग्लैंड है उस पर उस पर भी है। और क्योंकि वहाँ से जो जो पैराथार्मोन एक हार्मोन है वो रिलीज होता है, उसको ये एक तरीके से कंट्रोल करने का जो काम करती है। और इस इस हार्मोन की वजह से जो है पेशाब की मात्रा अधिक आना, भूख ना लगना या ज़्यादा लगना, प्यास ज़्यादा लगना, कब्ज, सिर दर्द जो है, ये प्रॉब्लम कहीं ना कहीं इस हार्मोन की वजह से देखने को मिलती है और जिसके सीक्रेशन को ये जो रेमेडी है ये कंट्रोल करती है। खासकर सेकंड डाइल्यूशन में दिया जाए तो ये सारी जो कंडीशन है इन सबको ये मैनेज कर सकती है। यूरिनरी सिस्टम की सभी जो पुरानी समस्याएँ हैं, क्रोनिक डिजीज है, उन सबको ये ठीक करने की जो पूरी क्षमता रखती है रेमेडी। और पूरे यूरिनरी सिस्टम पे वैसे तो इसका इफेक्ट है और इसलिए जो है वो यूरिन के साथ में पस आना, जलन होना, यूरिनरी ट्रैक्ट का जो इन्फेक्शन है वो होना और सभी तरह के जो किडनी डिजीज है उसमें आप इसका उपयोग कर सकते हैं। एंडोक्राइन जो ग्लैंड्स होती हैं उन अलग-अलग एंडोक्राइन जो ग्लैंड्स में वहाँ पे इसका इफेक्ट है। और पिट्यूटरी ग्लैंड ये मैंने आपको बता ही दिया है। एड्रेनल ग्लैंड, पैनक्रियाज पर भी इसका जो है स्पेशल इफेक्ट जो है वो देखने को मिलता है। मतलब इनसे संबंधित सारी बीमारियों को ये ठीक करने की क्षमता रखती है और इसीलिए डायबिटीज़ में भी उसके कंट्रोल में ये हमेशा आपको देखने को मिलेगी। और लगभग सभी जो फॉर्मुलेशन डायबिटीज़ के हैं वहाँ C17 आप देखते हैं। इवन सिन्हा ने सिन्हा जी ने जो एस तेरह जो है कॉम्बिनेशन रेमेडी बनाई है उसमें भी C17 को जो है यूज़ किया गया है। और एस तेरह बहुत अच्छी, एस थर्टीन एक बहुत अच्छी कॉम्बिनेशन रेमेडी है। जब आगे वीडियोस पे बनाऊंगा तो बताऊंगा जो डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में बहुत हेल्प करती है। तो डायबिटीज़ में इसलिए बहुत जो इम्पोर्टेंट ये रेमेडी है। नर्वस सिस्टम हार्मोन के लेवल पर काम करती है और इसका पहला जो फर्स्ट इफेक्ट है वो एक तरीके से यूरिनरी ब्लेडर पे है, पूरी यूरिनरी सिस्टम पे है वैसे तो। उसके बाद फिर ये किडनी के टिश्यू की तरफ भी जाती है, मतलब किडनी पे भी इसका दूसरा इफेक्ट जो है वो उसके बाद देखने को मिलता है। एड्रेनल ग्लैंड पे है जिसका जो मैंने आपको बता दिया कि भाई पिट्यूटरी ग्लैंड से ये कंट्रोल होती है और पिट्यूटरी ग्लैंड, एड्रेनल ग्लैंड और हाइपोथैलेमस ये सब एक दूसरे के साथ रिलेट करते ही है, जिसके कारण BP, diabetes, temperature, heart muscle का कॉन्ट्रैक्शन और एपेटाइट, भूख, प्यास, इन सब पर इसका कंट्रोल है, क्योंकि वो तीनों ग्लैंड कहीं ना कहीं मिलके इन सब चीज़ों को मैनेज करती है और इन सब चीज़ों को मैनेज करती है तो ये C17 भी ज़्यादा प्यास लगना, ज़्यादा पेशाब होना, ठीक है ना, भूख कम लगना या ज़्यादा लगना, इन सब चीज़ों को ये कहीं ना कहीं उन तीनों ग्लैंड्स के थ्रू मैनेज करती है। थायराइड पे मैंने बता दिया पैराथार्मोन पर है, पैनक्रियाज पर इसका इफेक्ट है, इसलिए इंसुलिन के जो सिक्रेशन है उस, उसको भी ये कंट्रोल करती है। जब इंसुलिन की कमी के कारण आ, सेल आ, जो है वो पर्याप्त मात्रा में ग्लूकोज नहीं ले पाती है तो जब ये ग्लूकोज, फिर ये ग्लूकोज क्या है, ये ग्लूकोज ब्लड में मिल जाता है और डायबिटीज के रोग को पैदा करता है। ये डोज इंसुलिन के सिक्रेशन को थोड़ा बढ़ा देता है और शरीर में ग्लूकोज की मात्रा कम करके डायबिटीज को ये कंट्रोल करती है। तो ये रेमेडी अगर देखा जाए तो बहुत इम्पोर्टेंट रेमेडी है, खासकर डायबिटीज और यूरिनरी ट्रैक्ट से संबंधित जितनी भी बीमारियां हैं उनके लिए। और <clears throat> मेजर इफेक्ट की अगर मैं बात करूं C17 के, तो वो kidney, urinary bladder, hypothalamus, pancreas, adrenal glands, pituitary gland और सिक्रेशन ऑफ हार्मोन्स को ये खासकर उन तीन ग्लैंड के देखती है। जेनिटल ऑर्गन, किडनी स्टोन में भी लगभग सभी फॉर्मूले में आपको C17, S two, C two, S six, C six, C सत्रह ये मेन जो है यूरिनरी सिस्टम पे काम करने वाली रेमेडी है। तो C17 वहां पे हमेशा आपको देखने को मिलेगी ही। पैनक्रियाज पर इसके एक अच्छा इफेक्ट जो है वो देखा गया है। और जैसा कि हम जानते ही हैं कि जो पैनक्रियाज जो है उससे इंसुलिन और ग्लूकोगन, ग्लूकोगोन जो है वो दो इम्पोर्टेंट हार्मोन रिलीज होते हैं जो शरीर में कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को जो है एक तरीके से पूरा कंट्रोल करते हैं, पूरा मैनेज करते हैं। और यह शरीर की जो लगभग सारी कोशिकाएं हैं, सारी कोशिका को ग्लूकोज के लिए एक तरीके से ग्लूकोज का जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको मैनेज करते हैं, उसको जो है बढ़ाने का जो काम वो करते हैं, और जिससे जो है सारी जो सेल है उनको एनर्जी मिलती है। और लेकिन इंसुलिन के आ, कम जो है कई बार रिलीज होने के कारण पैनक्रियाज में गड़बड़ जो हम देखते हैं, जिसको हम डायबिटीज भी बोलते हैं, उसमें क्या होता है कि इंसुलिन की जो मात्रा है वो कम हो जाती है। इंसुलिन की मात्रा कम होने से फिर वही ग्लूकोज का जो डिस्ट्रीब्यू, जो सेल को जो एनर्जी मिलनी है एक्चुअली सीधा सीधा हम बोला जाए तो वो उतनी एनर्जी वहां पे नहीं मिलती है। तो इस, इस कंडीशन में हमें क्या करना है, डायबिटीज की जो बीमारी है उसको दूर करने के लिए इंसुलिन का जो सीक्रेशन है वो हमें बढ़ाना होगा। तो उसे बढ़ाने के लिए फिर हम C17 का यूज करते हैं। तो इसके लिए C17 हमेशा ही यूज की जाती है, साथ में जो दूसरी सहायक औषधि है वो हमेशा दी जाती है। कई बार बहुत ज़्यादा बुरी स्थिति होने में डायबिटीज़ में रोगी जो है वो बेहोशी की स्थिति में चला जाता है, तो फिर C17 को हम S1 के साथ दें तो तत्काल जो है मतलब उससे जो है एक साथ डायरेक्ट इफेक्ट से जो है वो जल्दी से उसको जो अचेत स्थिति में वो रोगी चला जाता है उसमें वो वापस आ जाता है।
इसके उल्टा अगर इंसुलिन का जो है वो ज़्यादा सीक्रेट होने लगे तो फिर हम इसको नेगेटिव में देके उसको भी जो है वो मैनेज कर देते हैं। <clears throat> तो ये देखा जाए तो पूरी जो है पैनक्रियाज की कंप्लीट रेमेडी हो गई और पैनक्रियाज के सारे सीक्रेशन को ये मैनेज करने की क्षमता जो है वो रखती है। तो ये अब हम देखें और जो है नर्वस सिस्टम पे भी इसका इफेक्ट है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब ये सीक्रेशन को मैनेज कर रही है और बेहोशी की स्थिति से किसी को वापस लेके आ रही है, यानी कि जो नर्वस सिस्टम पे है वो भी इसका इफेक्ट जो है देखने को मिल रहा है। ये जो रेमेडी है C17, ये दो तरीके से, दो शरीर में दो माध्यम के तरीके से ये जो है वो अपने काम को कंप्लीट करती है। मेन इफेक्ट जो है, जो पहला इसका काम है वो तो <clears throat> हार्मोन है, मतलब हार्मोन के साथ मिलकर ये काम करती है, या दो तरीके से काम करने का मतलब एक हार्मोन हो गया, दूसरा हो गया नर्वस सिस्टम। तो लेकिन जो फर्स्ट है वो पहला इसका जो मीडियम है वो हार्मोन ही है, और फिर दूसरा जो इसका मीडियम है वो आपका नर्वस सिस्टम हो गया। तो इन दोनों चीज़ों को लेके ही ये एक तरीके से अपने जो इफेक्ट को देखती है। इसके अलावा अब ये वेनेरियल भी है, मतलब जो जननांग संबंधी बीमारी है उनको भी ये दूर करती है, वैन वन के साथ खासकर जब इसका यूज किया जाता है। <clears throat> और डायबिटीज़ से तो जितनी भी डायबिटीज़ होने के बाद भी जितनी बीमारियां पैदा होती हैं, जो दूसरी समस्या शरीर में पैदा होती हैं, उन सब समस्या को भी ये ठीक करने की पूरी क्षमता ये अकेली रेमेडी रखती है। <clears throat> पेनक्रियाज का निष्क्रिय हो जाना और या फिर यूरिन के साथ जो है वो ग्लूकोज का निकलना, और पैनक्रियाज में किसी भी टाइप की गड़बड़ी हो, किडनी में टिश्यू लेवल स्ट्रक्चर जो है वो खराबी आ जाए, उन सबको ये ठीक कर देती है। पैनक्रियाज का बढ़ जाने में भी जो है ये जो है इफेक्ट रखती है अपना। इसके अलावा डायबिटीज़ के कारण सूजन आना, घाव हो जाना, स्मरण शक्ति कम हो जाना और शारीरिक क्षमता जो है वो कम हो जाना, जो मेल मेल डायबिटीज़ होने के बाद जो प्रॉब्लम मेल को होती है, उन सब जगह ये अपना इफेक्ट रखती है। और तो ये था C17 के बारे में, C17 की कंप्लीट जो जानकारी, और उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, thank you.